और इतनी बड़ी लॉन्चिंग के बाद मुझे लगा अब तो भाई स्टार बन गया, मतलब सूरज बड़जात्या लॉन्च कर रहे हैं जिन्होंने सलमान खान को लॉन्च किया है। लेकिन जिस दिन वो फिल्म लगी उस दिन वो फिल्म उतर गई और वो फिल्म बहुत बड़ी फ्लॉप डिजास्टर मानी गई। तो मैं छोटे-छोटे रोल करने लग गया। फितूर आई थी, फितूर में एक छोटा सा रोल किया, पीकू आए, पीकू में छोटा रोल किया, लेकिन वो चीज़ें चली नहीं थी बॉक्स ऑफिस पर। इसलिए जब कोई मेरे पास आता है और कहता है मुझे एक्टर बनना है, मैं हमेशा पूछता हूँ कि आपका कोई प्लान बी है? क्योंकि अगर प्लान बी है ना तो प्लान बी कर लो। This is a very difficult line. Hi, मेरा नाम है Akshay Oberoi और um, कई लोग जानते हैं या नहीं जानते, मैं एक एक्टर हूँ। रिसेंटली हाल ही में मेरी फिल्म रिलीज़ हुई है फाइटर। um, मैं बचपन से मुझे लगा हुआ है एक्टिंग से और मैं कुछ 12-13 साल का था जब मैंने तय कर लिया मुझे एक्टर बनना है। और मेरी परवरिश एक्चुअली अमेरिका में हुई थी, तो मेरे लिए तो बहुत ही अजीब सा सपना था ये देखना कि मैं इंडिया आऊँगा और मैं एक्टर बनूँगा। लेकिन फॉर्चुनेटली मेरे फादर एक पेट्रियट रह चुके हैं, तो जब वो इन सत्ताईस साल पहले जब वो अमेरिका आए थे, वो कह दिया था कि मैं यहाँ पे नहीं मरूंगा, मैं मरूंगा तो अपने देश पे, अपनी धरती पर। um, तो मुझे बचपन से hindi में बात बात होती थी घर पे और मुझे फिल्में दिखाया करते थे वो। एंड अक्सर जो भी बातें होती थी फिल्म को लेकर वो एक्टिंग की बात होती थी कि गुरुदत्त साहब की फिल्म देखने के बाद कैसा लगा आपको, आ, राजेश खन्ना साहब की फिल्म देखो, शम्मी कपूर साहब की फिल्में देखो, बच्चन साहब की फिल्में देखो। फिर डिनर करते वक्त हम बात करते थे उस एक्टर के बारे में। और फिर बहुत जल्दी आई थिंक 12-13 साल का था, मैंने तय कर लिया मुझे एक्टर बनना है। तो मेरे फादर ने कहा कि स्टार बनना नहीं बनना, फेम मिलना, पॉपुलैरिटी मिलना, वो तुम्हारे वश में नहीं है। जो तुम्हारे वश में है वो एक एक्टर बनना, तो एक्टर बनो। तो एक स्टूडियो था वर्ल्ड ट्रेल स्टूडियोज़ करके मॉरिसटाउन New Jersey में, जहाँ पर मैं पैदा हुआ। और मैं थिएटर करता था वहाँ पर। और 2-3 साल उधर थिएटर थिएटर किया और फिर कहो ना प्यार रिलीज़ हुई थी। और मेरे फादर ने कहा मुझसे कि एक इंडिया के फ्यूचर सबसे बड़े सुपरस्टार की फिल्म रिलीज़ होने वाली है, मैं तुम्हें रिहर्सल से पिकअप करूंगा और वो फिल्म देखेंगे साथ में। तो मैं कहा ठीक है। And we went to that theatre Morristown New Jersey में। और तो ना मैंने उनकी फिल्म देखी, मैं निकला वहाँ से, गाड़ी में बैठा, 14-15 साल का लौंडा, और बोलता हूँ डैड से कि मैं इंडिया जाऊँगा और एक्टर बनूंगा। एंड ऑब्वियसली उस वक्त तो मुझे लगा टॉम क्रूज और ये ब्रैड पिट और ऐसे गोरे गोरे लोगों के बीच में मैं कैसे एक्टर बनूंगा, मैं अलग दिखता हूँ, मैं अलग साउंड करता हूँ, मेरी चाल ढाल सब कुछ, नए नक्श सब अलग हैं। पर ऋतिक रोशन को देखने के बाद कुछ लगा कि हाँ शायद मैं ये काम कर सकता हूँ। तो फिर आई आई थिंक मैं uh, करता रहा एक्टिंग। uh, फिर जॉन्स हॉपकिंस गया जो बाल्टीमोर मैरीलैंड में है, और जाना माना फॉर मेडिकल साइंसेज ज़्यादा है, बट uh, मैंने theatre arts की पढ़ाई की, economics की भी पढ़ाई की।
और उसके ठीक बाद मैं न्यूयॉर्क चला गया था, बट पैसे नहीं थे। तो आ, मैं अपने दोस्तों के सोफ़ा पे सोता था और मैं रात को थिएटर करता था ऑफ ब्रॉडवे। और फिर 2008 में आया वापस और ऑडिशन करने लग गया तुरंत। और उस वक्त कोई कास्टिंग डायरेक्टर भी नहीं था, तो ऐसे पोर्टफोलियो लेकर के हम सब घूमते थे और ऐसे नंबर्स लेते थे प्रोड्यूसर्स के, बड़े-बड़े नामचीन प्रोड्यूसर के, और वहाँ उनके दरवाजे तक पहुंचकर ऐसे नॉक करके कि सर मेरा पोर्टफोलियो ये है, ज़रा देखें। और किसी ने घास ही नहीं डाला और मुझे सिर्फ एक्टिंग आती थी और कुछ आता नहीं था। तो फिर मैं वापस इधर मकरंद देशपांडे के पास चला गया पृथ्वी थिएटर में। ऐसे बैठा रहता था पृथ्वी में और एक दिन अचानक मकरंद देशपांडे आकर ने कहा मुझसे कि तुम इधर क्या करते हो रोज़, मतलब क्यों आए हो इधर? और मैं कहता था सर एक रोल दे दो मंच पे, मैं थिएटर का एक्टर हूँ, मैंने पढ़ाई की इस चीज़ की, trust me. But he said कि तुमने uh, किया जो किया अमेरिका में, बट इधर कुछ नहीं किया, तो वापस से स्टार्ट करो। तो फिर मैं बैक स्टेज चला गया और बैक स्टेज करता था उनके लिए। साउंड का वो जो ऊपर नीचे लाइटें, लाइटों का sound, playing the sound at the right time in the in the play. और मुझे पूरा प्ले मैंने मतलब मतलब पी गया था मैं वो नाटक को। तो एक रात उन्होंने कहा कि तुम वो वाला रोल जो है ना बॉयफ्रेंड का, तुम करोगे। और फिर मैं करने लग गया और फिर पूरा इंडिया घूमा उनके साथ। अम, फिर उसके बाद मुझे मेरी पहली फ़िल्म मिली अ, Isi Life में, जो कि राजश्री की फ़िल्म थी। और इतनी बड़ी लॉन्चिंग के बाद मुझे लगा अब तो भाई स्टार बन गया, मतलब सूरज बड़जात्या लॉन्च कर रहे हैं जिन्होंने सलमान खान को लॉन्च किया है। अम, उसका न, अ, उनकी भांजी ने, ने डायरेक्ट की थी वो फ़िल्म Isi Life में। लेकिन जिस दिन वो फ़िल्म लगी उस दिन वो फ़िल्म उतर गई। मतलब सीरियसली 7 बजे का शो लगा, 7:30 बजे वो फ़िल्म निकल गई थिएटरों से और वो फ़िल्म बहुत बड़ी फ्लॉप डिजास्टर मानी गई। और शायद किसी ने वो फ़िल्म देखी नहीं। काफ़ी साल बाद जब ओटीटी आया, डिजिटल एज आया, तब जाकर के लोगों ने वो फ़िल्म को एटलीस्ट किसी ने देखा तो सही। अम, तो बीच में काम नहीं था और एक्चुअली मेरी जो स्ट्रगल की शुरुआत है वो वहाँ से स्टार्ट हुई। After being a lead hero in a Rajshri film and romantic hero launch होना, एज दे से बॉलीवुड में बहुत बड़ा चीज़ होता है हिंदी फिल्मों में। मुझे बॉलीवुड वाला शब्द अच्छा नहीं लगता है, से Hindi films you have to be launched as a you know romantic hero, तब जाकर के लोग आपको आपसे लगाव करते हैं और प्यार करते हैं आपसे। um, लेकिन वो फ़िल्म से मैं डर गया था बिकॉज़ वो फ़िल्म ऐसी बिल्कुल भी नहीं चली। तो उसके बाद मुझे अपने लुक्स और हेयर स्टाइल और आई थिंक मेरे होंठ आज अगर पिंक लगते हैं आपको तो उस वक्त ज़्यादा पिंक थी। uh, तो मुझे वो उस टाइप की फ़िल्म करनी ही नहीं थी। मुझे no makeup, no hair, no styling, nothing ऐसी फ़िल्म करनी थी। um, जो कि मैं हूँ रियल लाइफ में, बड़ा मॉडेस्ट, ज़मीन से जुड़ा हुआ इंसान हूँ, जो स्ट्रगल और हार्ड वर्क के बल पे खड़ा है जहाँ पर आपके सामने। um, और दुख तो होता है, लेकिन आप जब जुनून होता है ना एक बंदे के अंदर, तो आप पागलपन की हाइट तक पहुँच जाते हो। सो आई कांट इवन से कि पिछले चौदह साल कैसे निकले, बिकॉज़ मैं इतना मतलब पैशनेट रहा हूँ ना इस इस क्राफ्ट के लिए कि मैं कुछ भी करने के लिए तैयार था। मेरे कितने दोस्त हैं, मेरे आंखों के सामने कितने लोग आए जो you know छलांग मारकर उनको बड़ी फिल्म मिल गई और वो निकल गए और मैं बस ऐसे घसीटता आया पीछे पीछे पीछे, बट करता रहा। And I never gave up hope, because hope एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। एंड um, शायद इसलिए क्योंकि मैं पैशनेट रहा हूँ, कि मुझे, मैं ऐसा सोचता था कि अगर मेरे पास काम नहीं है तो मैं मंच पे सो जाऊंगा, मुझे बस एक्टिंग करना है, मुझे कोई दूसरा काम नहीं करना, मैं नहीं कर सकता। इसलिए जब कोई मेरे पास आता है और कहता है मुझे एक्टर बनना है, मैं हमेशा पूछता हूँ कि आपका कोई प्लान बी है? क्योंकि अगर प्लान बी है ना तो प्लान बी कर लो। This is a very difficult line. तो फिर मैंने तय कर लिया, देखो मैं एंटाइटल्ड इंसान तो हूँ नहीं, मैं आया बाहर से आया, मुझे कुछ अता ना पता, ना कॉन्टैक्ट्स थे, ना किसी से जानकारी थी, ना कुछ। तो मैं छोटे छोटे रोल करने लग गया। आ, उसके बाद फितूर आई थी, फितूर में एक छोटा सा रोल किया, पीकू आए, पीकू में छोटा रोल किया। कितने ऐसे काम किए जो सिर्फ और सिर्फ ये था दिमाग में कि मैं प्रोड्यूसर और डायरेक्टर को प्रूव करूंगा कि आप लाइनें दे दो मुझे, कैमरा लगा लो, मैं अच्छा काम करके जाऊंगा। I never thought about popularity, I never thought about fame, I never thought about money. ये सारे चीज़ें जहन में नहीं आई। इट वाज ओनली कि मैं लोगों को इम्प्रेस करूं कि मुझे एक्टिंग आती है। You know, अक्सर आज की डेट में लोग इंस्टाग्राम के रील्स लगा करके लोगों को इम्प्रेस करते हैं, बट उस वक्त uh, uh, और मैं मैं कभी सोच भी नहीं सकता था उसके बारे में, बिकॉज एक्टर का क्राफ्ट ही अलग है। It is not what we do on Instagram, it's not the reels you make, it's not the style you show, it's it's real feelings. और उसको एक्चुअली सिस्टम में डालने के लिए आपको इस चीज़ की प्रैक्टिस करनी पड़ती है। That is why it is called a craft, मतलब वो शब्द ही वही है। Um, और मैं बहुत पहले शायद फादर के गुण के वजह से जो उन्होंने बोला था मुझे तब कि एक्टर बनो, स्टार बनना नहीं बनना तुम्हारे हाथ में है नहीं, तुम्हारे वश में जो है उस पर फोकस करो। तो मैं करता रहा उस तरह उस तरह का काम करता रहा, छोटे रोल करते रहे, जो भी एक लाइन मिल गया कहीं, मुझे याद भी नहीं कितनी चीज़ें आई, कितनी चीज़ें रिलीज़ भी नहीं हुई शायद। जब मैं पहले पहले आया था तो लोग पूछते थे मुझसे कि तुम कहाँ के हो, तो मैं हमेशा बोलता था मैं बॉम्बे का हूँ, मुंबई का हूँ, क्योंकि ये डर से कि लोग ये ना सोचें कि ये भाषा बोल पाएगा, ये यहाँ की रहन सहन, चाल ढाल जो एक एक्टर को होना चाहिए, because if you are playing a kid from India और अ बॉय फ्रॉम इंडिया, तो कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो मैं झूठ बोलता था लोगों को पहले कि नहीं मैं तो यहाँ का हूँ, यहाँ मैं सांता क्रूज में पैदा हुआ हूँ, आर्य विद्या मंदिर में पढ़ाई की मैंने, जो एक डेढ़ साल किया था, बट एक्चुअली ज़्यादातर तो वहीं परवरिश हुई है New Jersey में। फिर आई थिंक गुड़गांव के बाद जो अजय राय और मुकेश छाबड़ा ने प्रोड्यूस की थी, गुड़गांव में मैंने रोहतकी बोली, हरियाणवी बोली है, जाटू जिसको कहा जाता है, पंकज त्रिपाठी के साथ um, जो मेरे फादर हैं उस फिल्म में, um, और उस तब तक तो सिर्फ मैंने पिज्ज़ा की थी और शायद लाल रंग की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी थी।
एंड उसके पहले तो Isi Life में थी जो रोमांटिक हीरो लॉन्च हुआ था मैं। एंड गुड़गांव में ऐसा खूंखार किरदार था मेरा कि मैं पूरी फैमिली का मर्डर कर रहा हूँ। तो it was totally opposite to what people expected of me. बाद में मुझे कई साल बाद uh, लोग मिले हरियाणा के जो उन्होंने कहा कि तुमने बहुत सही वो भाषा बोली है। तो ये प्रूफ करना था इंडस्ट्री को कि आप मुझे कोई भी डायलॉग दे दो, मैं मैं कर लूँगा उस चीज़ को और उस चीज़ में ढल जाऊँगा और आपको लगेगा भी नहीं कि मैं कहीं और का हूँ। पर उसमें बहुत प्रैक्टिस लगती है, भाषा पे काम करना, उस पे कमांड लाना, फिर परफॉर्म करना, उस पर बहुत मेहनत लगती है। तो मैं ये चीज़ें छुपाता था, बट गुड़गांव के ठीक बाद फिर मुझे लगा कि अब मैं लोगों से सच बोल सकता हूँ। और मेरी एक आदत है, मैं कैमरा के लिए झूठ बोलता हूँ। मतलब आज नहीं, ये कैमरा आज भी है, लेकिन आज मैं झूठ नहीं कह रहा। तो रियल लाइफ में कभी झूठ नहीं बोलता हूँ। अगर मुझसे कोई सवाल पूछा जाए तो जितना भी है अच्छा बुरा, मैं ईमानदारी से जवाब दे दूँगा। और ये चीज़ मैंने बहुत पहले तय कर ली थी अपने दिमाग को सही ठिकाने पे रहने के लिए। नहीं तो एक एक्टर बहुत कंफ्यूज हो जाता है, दिन भर कोई दूसरा दूसरी माँ है तुम्हारी, बीवी भी अलग, बच्चे भी अलग, सेट पे आते हो तो नाम अलग, एक सेट से और मेरे जैसे एक्टर जो पाँच प्रोजेक्ट करता है एक साल में, आपके तो अलग अलग किरदार होते हैं, तो आप घर आते हो बड़े कंफ्यूज हो जाते हो कि यार है कौन। तो मैं अ, हमेशा सही सच बोलता हूँ। और एक चीज़ मैं बता दूँ गुड़गांव के बारे में, जब गुड़गांव रिलीज़ हुई थी तो 80 स्क्रीन में रिलीज़ हुई थी पिक्चर, 80 स्क्रीन, मतलब आप सोचो आई थिंक फाइटर के कुछ 8000 स्क्रीन होंगे, उसके 80 स्क्रीन थे। और 80 स्क्रीन में किसी ने ऑल इंडिया में भी चार लोगों ने सिनेमा में एक्चुअली उस फिल्म को देखा है, जो बहुत बुरा लगता है। आप पूरा डेढ़ साल पिक्चर आपने बनाई प्यार से, मोहब्बत से, इतनी मेहनत लगा करके, आ, फिर जब वो फिल्म नेटफ्लिक्स पे आई तब उसकी चर्चा होने लगी। तो मैं मैंने वहाँ से सीखा कि आप जो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन वाला मामला है ना आज के जनरेशन में, मतलब आप इंस्टाग्राम खोलो तो आपके कितने लाइक्स आते हैं, आपको तुरंत चाहिए। ये जो चीज़ है, इस चीज़ की आदत हो जाती है आपको कि आपको इमीडिएटली सेटिस्फैक्शन मिल रहा है किसी चीज़ का या इमीडिएटली तारीफ मिल रही है आपको। बट लाइफ ऐसी नहीं है। और मैंने उस फिल्म से ये चीज़ सीखा है, काफ़ी चीज़ें सीखी थी। ये एक, एक और एक चीज़ है कि धीरे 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 अगर अच्छी फिल्म है ना, और अगर आप मेहनत और लगन से पिक्चर बनाओ एंड अच्छी फिल्म बनाओ, तो इवेंचुअली उसकी एक ऑडियंस होती है। तो ये सीख मिलना एक बहुत बड़ी बात थी मेरे लिए। मैं फ़िल्में करता रहा गुड़गांव के बाद, लाल रंग, काला कांडी, बॉम्बेरिया, इतनी सारी फिल्में आई थी, जंगली, मुझे याद भी नहीं कितनी फिल्में की मैंने, और कुछ ज़्यादा चला नहीं था। चर्चा होती थी, मेरी चर्चा होती थी, क्रिटिक्स अच्छा लिखा करते थे मेरे बारे में, लेकिन वो चीज़ें चली नहीं थी बॉक्स ऑफिस पर। बाद में धीरे कुछ कल्ट ऑडियंस लाल रंग की हुई, बाद में जाकर के काला कांडी की भी कुछ हद तक, काफ़ी हद तक एक कल्ट ऑडियंस हुई।
But people would not watch it. तो मैं सीधा उसके बाद छलांग मारा ओटीटी में। आई थिंक मैं शायद one of the first actors जो ओटीटी में एंट्री मारी थी मैंने 2015 में। और मुझे याद है कि लोग इंडस्ट्री के कहा करते थे तुम फिल्म एक्टर हो, तुम ओटीटी में क्या कर रहे हो? और मैं हमेशा कहा करता था कि मुझे माध्यम से कुछ फर्क नहीं पड़ता है, तुम मुझे नीचे सड़क पे खड़ा कर दो, एक्टिंग कर लूंगा मैं। मतलब मुझे एक्टिंग करनी है, मेकअप लगा के डायलॉग बोलने हैं, अम, इस चीज़ की भूख थी। तो मैं करता रहा और मुझे I don't know 21 web series किए होंगे मैंने, 21-22 वेब सीरीज किए मैंने। उस दौरान एक वेब सीरीज था फ्लैश, जो सिद्धार्थ और ममता आनंद ने प्रोड्यूस किया था। इरोस नाउ के लिए सीरीज बना था। अम, अ, उसमें मैं और स्वरा भास्कर हैं। तो फ्लैश में मैंने एक खूनखार flesh trade owner, transgender flesh trade owner का रोल निभाया था, अ, जो actually one of my favourite characters है। I don't know कितने लोगों ने वो शो देखा है, बट uh, uh, मुझे बहुत मज़ा आया था उस किरदार को निभाने में। uh, उस किरदार की और शो की काफ़ी तारीफ हुई थी, बट अगेन चला नहीं। अम, तो ममता आनंद ने मुझे फ़ोन किया था अम, अ, कि तुम्हारा काम बहुत अच्छा लगा सभी को, and I feel very bad for you कि ज़्यादा लोगों ने इस शो को देखा नहीं है, बट आई प्रॉमिस यू एक टाइम ऐसा आएगा कि मैं तुम्हारे पास कुछ लेकर के आऊँगी अम, जो तुम डिज़र्व करते हो। और हमारी इंडस्ट्री में लोग अक्सर ये कहते हैं कि कोई एक्चुअली करता नहीं है, अ, लेकिन और उसके बाद आई थिंक वॉर आए, फिर पठान आए, और सिद्धार्थ और ममता आनंद इतने बड़े लोग बन गए हमारी इंडस्ट्री के। पहले से भी थे क्योंकि उनकी का, काफ़ी सारी फिल्में हैं, मतलब स्टार्टिंग से सलाम नमस्ते से लेकर वॉर पठान तक इतने बड़े डायरेक्टर एंड ममता आनंद, उनकी मतलब फ्लैश प्रोड्यूस किया था उन्होंने, कितने सारा story, screen play, costume Siddharth Anand की फिल्में फिल्मों के लिए करती हैं, वो करती आए हैं। तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया अ, कि एक फिल्म है फाइटर, अ, तुम्हें पता ही होगा कि ऐसे ऐसे लोग हैं जुड़े हुए। मैंने कहा बिल्कुल सबको पता है, पूरी इंडस्ट्री को पता है कि ये फिल्म बन रही है। और उन्होंने कहा कि ऑफिस आ जाओ, पढ़ लो स्क्रिप्ट, और अगर तुम्हें अच्छा लगता कर लो। और मैंने तभी उनको फ़ोन पे मैंने कह दिया था कि ममता मैम अगर दो लाइनें हैं ना स्क्रिप्ट में, अगर दो लाइनें हैं मैं कर लूँगा, तो अभी मैं कहकर आ रहा हूँ कि मैं फिल्म कर रहा हूँ, अभी पढ़ूंगा बाद में तो वो सारी चीज़ें बाद की बात है, लेकिन मैं फिल्म में हूँ। So she laughed and she just said कि आ जा यार, पढ़ ले एक बार। तो जब मैं ऑफिस गया और मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी और मैंने रियलाइज़ किया कि ऋतिक रोशन की फिल्म में ना ऐसे इतना अच्छा किरदार मिलना कितनी बड़ी बात है। It was a very exciting day and everything fell full circle because जैसे मैंने स्टार्टिंग में जिक्र किया कि जब मैं पंद्रह साल का था मैंने उनकी फिल्म देखी थी और उनसे प्रभावित हुआ था कि शायद मैं इंडिया आकर के एक्टिंग कर सकता हूँ। इसमें अनिल कपूर हैं जिनके साथ मैंने एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा मैं एक छोटा सा रोल किया। थार में आई थिंक मैंने चार लाइनें बोली हैं थार में उनके साथ। सिलेक्शन डे एक नेटफ्लिक्स का शो था जो उन्होंने प्रोड्यूस किया था, अनिल कपूर फिल्म्स ने प्रोड्यूस किया था।
और फिर दीपिका पादुकोण है इसमें और मैं पीकू में था उनके साथ एक छोटे से रोल में। तो it the whole thing felt very full circle you know एक तो वही प्रोड्यूसर फ्लैश के, वही मेरा बचपन का हीरो और फिर ये इतने बड़े लेजेंड्स के साथ जो मेरा उन्होंने ग्रोथ देखा है you know and they would say it also कि तुम ऐसे छोटे छोटे रोल करके अब देखो इतना बड़ा रोल मिल गया तुम्हें। एंड um, uh, फाइटर का जो एक्सपीरियंस जो अनुभव फाइटर का रहा है ना रहा है ना मेरे पूरी फहरिस्त में पूरी सारे फिल्मोग्राफी में इतना मज़ा आया उस पिक्चर पे। And not because of course दिग्गज लोग हैं इतना बड़ा डायरेक्टर है इतने बड़े लोग हैं बट उससे बड़ा मतलब एयरफोर्स का रोल निभाना और एक अमेरिकन जो एक्चुअली इंडिया से इतना लगाव रखता था इंडिया के लिए उसका दिल है मतलब इट जस्ट फेल इट मतलब वर्दी पहनते ही मुझे लगा कि हाँ यार ये बड़ा वो डेस्टिनी वाली बात जो होती है ना कि कहीं कोई ऊपर वाला देख रहा है तुम्हारी मेहनत सर झुका के काम करते रहो बस मतलब उतना ही है। मेरी बीवी ने मुझसे कहा स्क्रीनिंग पर कि जो आदमी सर झुका के काम करता है ना, जैसे बुज़ुर्ग लोग कहते हैं कि सर झुका के काम करो और लगे रहो, बाकी की आवाज़ें मत सुनो कि ये इधर पार्टी में जाओ, उधर पार्टी में जाओ, ये पोस्ट करो, ये पोस्ट करो, वो सारी चीज़ें छोड़ करके काम पे ध्यान दो। ब्लाइंडर्स लगा के, जैसे घोड़े पे वो होता है ना ब्लाइंडर्स, वो लगा के अगर कोई बंदा काम करेगा ना, वो इवेंचुअली अपने मुकाम तक पहुँच जाता है। इसमें बिल्कुल सच्चाई है। आम, आ, तो ये फ़िल्म आ, मुझे वो वाली फीलिंग महसूस हुई है। आगे भी मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई you know पूछे मुझसे कि अभी फाइटर चल गई, इतना बड़ा रोल है तुम्हारा, रो, तुम्हारे रोल की काफ़ी तारीफ हो रही है, अब तुम क्या करोगे? मैं वो ही करूँगा जो करते आया हूँ, एक्टिंग करूँगा। और ये सब बाकी की जो चीज़ें हैं ना, पैप्स के लिए पोस्ट करना और ये करना, ये करना, वो करना, ना मेरे बस की बात है, ना मैं कर सकता हूँ। मुझे सिर्फ एक ही चीज़ आती है कि एक्टिंग करना, और उस पर मैं और तराश तराशूंगा अपना काम और निखर के आऊँगा और एक्टिंग इंप्रूव करूँगा और उसमें इजाफा लाऊंगा। तो ये मेरा फोकस है। एंड आई फील लाइक अगर मैंने कोई इस जर्नी में कुछ सीखा है तो सिर्फ वही है कि आपका काम ही बोलता है और कुछ नहीं बोलता है। आप कुछ दिन के मेहमान रहते हो, अगर आपने कुछ कंट्रोवर्सी ईजाद कर दिया कि हाँ यार ये ऐसा फलाना ढिमका आपने कर दिया, तो कुछ दिन के लिए आपको मिलेगी चांदनी, उसके बाद सब ख़त्म। तो अगर आपको लंबे अरसे तक रहना है तो आपको नील कपूर की तरह लगातार ऑडियंस के सामने आना है। फ्लॉप्स आएंगी आपकी, हिट्स भी आएंगी आपकी, रिजेक्शन भी होगा। एक्टर की लाइफ में रिजेक्शन भरपूर है, भंडार है रिजेक्शन का। आपको इस चीज़ को हज़म करना पड़ता है, और जिस तरह आप फेलियर को हज़म कर लिया ना मैंने, उसी तरह आपको सक्सेस को हज़म करना पड़ता है। ना दिल पे लो और ना दिमाग में लो, ये मैंने सीखा है।